उधारंड साथ श्याम ने राष्ट्री बैंक में 64,000 रुपे जमा किये यदि चक्रविद्धी ब्याज की दर 2 सही 1.2 प्रतिशत वार्शिक हो तो 3 वर्ष पश्चात उसे कुल कितनी राशी प्राप्त होगी ब्याज की राशी भी बताएं उधारंड साथ हल हम जानते हैं कि मिश्रधन बराबर कि मिश्रधन ए बराबर कितना होगा पी एक धन आर बटे सो पूरे की घाथ n जहां पी मूलधन है आर दर है और n समय है हम देख लेते हैं कि प्रष्ट में हमें क्या क्या जानकारी दी गई है यहां मूलधन बराबर हमारे पास है P बराबर 64000 रुपे इसके बाद दर दी गई है दर R बराबर 2 सही 1 बटे 2 प्रतिशत वारशिक इसको हम हल करके लिख सकते हैं 5 बटे 2 प्रतिशत वारशिक इसके बाद समय समय N बराबर है तीन वर्ष इन सभी का मान यदि हम सूत्र में रखें तो हमें मिलेगा अत्थ A बराबर P का मान पहले रख ले P का मान कितना है 64000 रुपे गुनित एक धन आर याने की 5 बटे 2 और पूरे के बटे 100 घात कितनी है इसकी 3 क्योंकि समय दिया गया है तीन वर्ष इसे हल करते हैं तो हमें मिलेगा 64000 गुनित एक धन इसे सरलतम रुप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे 5 बटे 2 गुनित 100 पूरे के घात 3 चलिए आगे हल करते हैं हमें मिला था मिश्र धन ए बराबर 64000 गुनित एक धन 5 बटे 2 गुनित 100 पूरे के घात 3 पुना आगे हल करने पर 64000 और उसके बाद हमें इसे हल करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा 5 से हदी हमें इसे हल करें तो हमें मिलेगा इसे एक बटे 40 और पूरे के घात 3 क्योंकि यहां 5 से यह कट कर 5 एकम 5 और यहां मिल रहा है 20 और यह हो गया 20 गुनित 2 यानि की 40 अब पुना आगे हल किया जाए 64000 और एक धन एक बटे 40 को यदि आप हल करेंगे तो वो लिखाएगा 41 बटे 40 पूरे की घात 3 पुना पुना हल करते हैं और इसकी घात 3 है तो हम इसे हल करने के लिए तीन बार गुना रूप में लिख सकते हैं एक 40 बटे 40 गुडित एक 40 बटे 40 गुडित एक 40 बटे 40 इसे हल करने के लिए यदि हम 40 के पहड़े से इसे हल करें तो यहाँ पर 40 से कम 40 और यह हल होकर हमें मिलेगा 1600 इसके बाद पुना 40 के पाड़े से हल करेंगे तो यह 1600 कटेगा 40 बार में और लास्ट में इस 40 से यदि हम इसे कैंसल करें काटें तो 40 से कम 40 और यहां भी 40 से कम 40 याने की 40 गुणे 40 गुणे 40 यह हमें पूरा प्राप्त हुआ 64000 यह पूरी तरह से कट गया हल जो हमारा हर था व गुणे 41 गुणे 41 और इसका जो गुड़न फल होगा वो हमें प्राप्त होगा 68,921 रुपए इस प्रकार मिश्रण धन हो गया 68,921 रुपए अब हमें ग्याद करना है चक्रविद्धी ब्याज हम जानते हैं कि चक्रविद्धी ब्याज बराबर होता है चक्रविद्धी ब्याज याने कि बैंग से प्राप्त जो ब्याज की राशी है वो बराबर हो जाएगी मिश्रधन, रिण, मूल्धन मिश्रधन कितना है 68,921 रुपए और मूल्धन हमारे पास है 64,000 रुपए तो प्राप्त राशी हो गई 4,921 रुपए इस तरह हमें चक्रविद्धी ब्याज जो है वो प्राप्त हुआ 4,921 रुपए और यह प्रश्न हल हुआ झाल झाल